हलो फ्रेंड अनुज के वापिस लौटनी की नियोज मिलते ही वनराज का जहरा पीला पर चुका है उसके रादों पर पानी फिर गया है तो वहीं अब वनराज जो है वो इतनी आसानी से हाथ लगी बाजी को जाने नहीं देगा उसने भी अब बहुत ही खतरनाक और फुल प्रूफ प्लान बना लिया है अनुज और अनुज और अनुपमा के खिलाफ और उस प्लान को कामियाब करने के बाद अनुज और अनुपमा कभी एक नहीं हो पाएंगे तो वहीं बात करें काव्या की तो अनुपमा के साथ साथ वो भी बहुत खुश है अनुच के वापस लोटने की नियूस से लेकिन काव्या और अनुपमा की खुशियों को बहुत जल्द माया, वन्राज और बर्खा की नजर लगने वाली है क्योंकि शो के विलन्स इतनी असानी से नहीं होने देंगे उन दोनों का मिलन, वन्राज ने भी प्लान बना लिया है तो वहीं माया भी तयार है अनुच को अपने माया जाल में फसाने के लिए तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आप से शेयर करेंगे उन तीनों के प्लान्स के बारे में लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल टैली बूम को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज पहले सब्सक् पहला प्लान जहां पूरी तरह से फेल हो गया है अब वन्राज इस उधेर बुन में लग गया है कि उसके सपनों का क्या होगा जिसमें वो वापिस पाना चाहता है अनुपमा को अपनी लाइफ में वन्राज को डर है कि अनुच अगर वापिस आ गया तो वो अपनी अनुप बात करें काव्या की तो इस बात से काव्या काफी ज़्यादा खुश हो चुकी है कि फाइनली अनुझ अपनी अनुपमा को अपने साथ लेकर चला जाएगा और वो दौनों एक हो जाएंगे तो वही माया ने भी बहुत बड़ी चाल चल दी है अनुपमा को लेकर उसने अपनी मांग में अनुझ के नाम का सिंदूर सजा लिया है और साथ की साथ अपने गले में पहन लिया है मंगल सूत्र भी और वो भी सीधे सीधे अनुपमा के सामने खड़ी होने वाली है और साफ स जोसे तुम्हारी फूल जैसी बेटी की जिन्दगी खराब हो जाए तो इतना तो तुम खरी सकती हो कि एक बच्ची की जान बचाने के लिए अपने अनुच को मेरे हवाले कर दो क्योंकि तुम्हारे अनुच की जान मेरी छोटी में बसती है जी हाँ दोस्तो माया खेलने वाल वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें